22 अप्रैल को बन रहा है चतुर्ग्रही योग, पांच राशि के जातकों का चमकेगा भाग्य, अपार धन लाभ के योग। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल aasthaaurjyotishgyan में, जिसमें कि मैं आपको बताती हूँ धार्मिक और ज्योतिष से जुड़ी कई इंटरेस्टिंग बातें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। 22 अप्रैल को बन रहा है चतुर्ग्रही योग, पांच राशि के जातकों का चमकेगा भाग्य, अपार धन लाभ के योग। मेष राशि में 12 साल बाद सूर्य, राहु, बुध और गुरु के मिलने से दुर्लभ चतुर्ग्रही योग का निर्माण हो रहा है। ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से अप्रैल का यह महीना बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इस महीने कई ग्रह गोचर करने जा रहे हैं। इन ग्रहों के गोचर से बहुत महत्वपूर्ण योगों का निर्माण हो रहा है, जो अलग-अलग राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालेंगे। 12 साल बाद मेष राशि में ही चतुर्ग्रही योग बनने जा रहा है। मीन राशि के जातकों के लिए यह चतुर्ग्रही योग शुभ फल देने वाला साबित होगा। 22 अप्रैल सन 2023 को गुरु मेष राशि में गोचर करने जा रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र की घटनाओं के अनुसार इसी दिन मेष राशि में चार ग्रहों का अनोखा संयोग भी बन रहा है। मेष राशि में वर्तमान में राहु और बुध विराजमान हैं। 14 अप्रैल को सूर्य और 22 अप्रैल को गुरु मेष राशि में गोचर करके चतुर्ग्रही योग बनाएंगे। 12 साल बाद इस राशि में आ रहे हैं और संयोग से 12 साल बाद फिर से मेष राशि में चार ग्रह मौजूद होंगे। मेष राशि में बनने वाले इस चतुर्ग्रही योग का लगभग सभी राशियों पर असर देखने को मिलेगा। चतुर्ग्रही योग से किन राशियों को फायदा मिलने वाला है, आइए जानते हैं वह कौन सी राशियां हैं जिनको इस चतुर्ग्रही योग से फायदा मिलेगा। तो पहली राशि है मेष राशि। 12 साल बाद मेष राशि में ही इस चतुर्ग्रही योग का निर्माण हो रहा है। यह योग मेष राशि के जातकों के लिए शुभ फल देने वाला है। मेष राशि के जातकों के व्यक्तित्व में निखार आएगा। जातक एक नई ऊर्जा को महसूस कर सकते हैं। यदि आप अविवाहित हैं तो इस दौरान आपका विवाह तय हो सकता है। साझेदारी में कोई व्यापार करने की सोच रहे हैं या कर रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों को भी नए अवसर मिलेंगे।
उसके बाद हम बात करते हैं कन्या राशि के लिए। कन्या राशि वालों के लिए यह चतुर्ग्रही योग शुभ होने वाला है। कन्या राशि के जातक लंबे समय से चली आ रही बीमारियों से निजात पाएंगे। नौकरी पेशा लोगों को अपने कार्य क्षेत्र में उन्नति मिलेगी। आपके कौशल और बुद्धिमानी के दम पर किए गए कार्यों में सहकर्मी और अधिकारी वर्ग प्रसन्न होंगे। आपके कार्य की सराहना की जाएगी। उसके बाद तीसरी भाग्यशाली राशि है तुला राशि। 12 साल बाद मेष राशि में बनने वाला यह चतुर्ग्रही योग तुला राशि वालों के लिए अच्छे परिणाम देगा। इस योग के प्रभाव से आपके रुके हुए कार्य पूरे होंगे। वैवाहिक जीवन में आप अपने जीवन साथी के साथ तालमेल बिठा पाएंगे। यदि आप कहीं निवेश करने की सोच रहे हैं तो यह सही समय है, आपको लाभ होने की पूरी संभावना है। उसके बाद चौथी भाग्यशाली राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए भी यह चतुर्ग्रही योग शुभ होने वाला है। धनु राशि के जातकों को संतान पक्ष से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। आपकी सभी इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। अध्यात्म, धर्म और ज्योतिष से जुड़े क्षेत्रों में काम करने वालों के लिए यह शुभ समय होगा। नौकरी पेशा लोगों को करियर में आगे बढ़ने के नए मौके मिलेंगे। धनु राशि के जातक नए कौशल को विकसित करने और खुद पर ध्यान केंद्रित करें। पांचवी भाग्यशाली राशि है मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए यह चतुर्ग्रही योग शुभ फल देने वाला साबित होगा। मीन राशि के जातकों को करियर में नई दिशा मिलने के संकेत हैं। कोशिश करें कि एक साथ बहुत सारे काम ना करें।
नौकरी पेशा लोगों को नई नौकरी मिलने के योग बन रहे हैं। वैवाहिक जीवन सुखी रहेगा। व्यापारी वर्ग को भी अच्छा लाभ मिलने के योग हैं। जो विद्यार्थी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। तो तो इस प्रकार यह चतुर्ग्रही योग इन राशियों के लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। इसके साथ ही अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आता है पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल aasthaaurjyotishgyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा मेरे aasthaaurjyotishgyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।